हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका अपने चैनल the Whiskeypedia पे। मैं हूं आपका होस्ट अमित। दोस्तों, एक क्वेश्चन मेरे से सबसे ज्यादा पूछा जाता है कि सर आपकी फेवरेट Whisky, आपकी फेवरेट स्कॉच कौन सी है? और एक क्वेश्चन मेरे से ये पूछा जाता है कि आप अपनी रेगुलर Whisky कौन सी यूज करते हो। कहने का मतलब कि आप अपनी डेली लाइफ में कौन सी Whisky पीना पसंद करते हो। आज की वीडियो में मैं बताऊंगा कि मैं आजकल अपनी जो है डेली Whisky में कौन सा ब्रांड यूज कर रहा हूं और उसके पीछे क्या वजह है। दोस्तों, अगर मैं सच बताऊं तो मैं भी आपके जैसा ही हूं। सिर्फ वीडियोस बनाने के लिए, रिव्यूज करने के लिए मुझे डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड्स बाय करने पड़ते हैं, लेकिन भाई मेरी पॉकेट अलाउ नहीं करती कि रोज़ मैं ग्लेनफिडिक 12 या उससे ऊपर महंगी स्कॉच Whisky लेके बैठूं। मुझे भी अपनी पॉकेट का पूरा ध्यान रहता है, मुझे भी बजट में चलना पड़ता है और बजट में कोई ऐसी स्कॉच Whisky देखनी पड़ती है जो पीने में काफ़ी अच्छी हो, जिसमें आपको एक क्वालिटी मिले और सबसे मेन बात, सुबह उठ के जो सर दर्द ना दे। जी हाँ, मेरी ये सबसे गंदी दिक्कत रहती है कि मुझे कई ब्रांड सुबह जो जब मैं उठता हूँ तब मेरा जो है हेडेक करते हैं। हालांकि मैं काफ़ी लिमिटेड ही पीता हूँ, ये मत सोचना कि आधी बोतल पी के उठता हूँ इसलिए मेरा सर दर्द करता है, लेकिन कुछ ब्रांड्स ऐसे होते हैं जो हमें सूट नहीं करते, तो मैं ये सब कुछ देख के चलता हूँ। तो आज मैं शेयर करूंगा कि कौन सा ब्रांड मैं आजकल पी रहा हूं और इससे पहले कौन सा पीता था। दोस्तों, थोड़े दिन पहले मैंने मैक्रोइस की फुल केस बाय किया है। मैक्रोइस एक ब्लेंडेड स्कॉच Whisky है। ये भी बताऊंगा कि क्या वजह है क्यों मैंने इसको बाय किया, क्योंकि इतनी ज़्यादा पॉपुलर नहीं है ये अभी। मैक्रोइस बाय करने से पहले मैं दोस्तों पीता था black dog Whisky. मैंने काफ़ी देर उसका यूज़ किया as a regular scotch whisky का, काफ़ी अच्छा है, टेस्ट काफ़ी अच्छा है उसका, लेकिन कुछ टाइम बाद हमारा जो टेस्ट है वो कहता कि यार कुछ डिफरेंट हो जाए। उसके बाद मैं ब्लैक एंड वाइट के ऊपर शिफ्ट हो गया, उसको मैंने काफ़ी देर अपनी रेगुलर स्कॉच Whisky के रूप में यूज़ किया। लेकिन थोड़े दिनों से भाई मैंने मैक्रोइस बाय की थी, I think छः महीने पहले मैक्रोइस बाय की थी इसका रिव्यू करने के लिए। तब मैंने इसको अच्छे से यूज़ नहीं किया था, मैंने सिर्फ रिव्यू वगैरह किए और बाकी जो बॉटल थी वो अपने फ्रेंड्स में जो है वो दे दी, वो उन्होंने पी ली। लेकिन थोड़े टाइम पहले मैंने दोबारा से इसकी दो बॉटल्स बाय की और इसको अच्छे से ट्राई करके देखा। इसको मैंने ऑन द रॉक्स भी पिया, इसको डाइल्यूट करके भी पिया और इसको सोडे के साथ ऐड करके भी पिया। जो रिजल्ट थे वो काफ़ी अच्छे थे, मुझे इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट मिला।
प्राइस काफ़ी अच्छा है, क्वालिटी काफ़ी अच्छी है। और जो मेन बात जो मैं आपके साथ स्टार्टिंग में आपको बता रहा था कि इसने मुझे सुबह बिल्कुल भी हेडेक नहीं दिया। उसके बाद मैंने इसको अपने फ्रेंड के साथ शेयर किया, उसके साथ सीटिंग की, उसको भी पिलाई, तो उसका भी सेम यही था कि उसको भी पीने में काफ़ी अच्छी लगी। इनफैक्ट उसने भी मुझे बोला कि टू थ्री बॉटल्स वो भी बाय करना चाहता है। तो भाई थोड़े दिन पहले मैंने इसका फुल केस बाय किया है मैक्रोइस का। ये भी बताऊंगा कि मुझे कितने में पड़ी है। पूरा केस मैंने लुधियाना से बाय किया था और लुधियाना से फुल केस मुझे पड़ा है 12,500 का, 12,500 की 12 बॉटल्स पड़ी। देखा जाए तो नियर अबाउट 1000 की एक बोतल। इतना ही बजट था मेरा, इतने बजट में ही मैं कोई स्कॉच Whisky देख रहा था। तो ये सब कुछ कारण हुआ कि मैं मैक्रोइस को थोड़े टाइम से यूज़ कर रहा हूँ, मुझे पीने में काफ़ी अच्छी लगी। इसमें आपको वनीला का काफ़ी अच्छा फ्लेवर मिलेगा, बटर स्कॉच का काफ़ी अच्छा फ्लेवर मिलेगा। थोड़ी सी ये स्वीटर साइड पे है। अभी थोड़े टाइम पहले इन्होंने एक नया वेरिएंट निकाला है मैक्रोइस एक्स्ट्रा पीट। ये ज़्यादा स्मोकी है, ज़्यादा पीट वाली है। इसका अभी मैंने दो तीन बारी यूज़ किया है, लेकिन अभी ये मेरे पैलेट पे इतनी सेट नहीं बैठी जितनी नॉर्मल वाली बैठी है। तो मेरे हिसाब से ये one of the best scotch whisky है अभी मार्केट में, जो कि बजट में मिल रही है। और इसको बाय करने के पीछे एक रीज़न ये भी था कि ये एक नया ब्रांड है। दोस्तों जब भी कोई नया ब्रांड मार्केट में आता है तो वो सबसे बढ़िया क्वालिटी देने की कोशिश करता है, क्योंकि उसको अभी जो कंज्यूमर्स है अपनी तरफ अट्रैक्ट करने होते हैं। तो ये सही टाइम होता है किसी ब्रांड को बाय करने का और पीने का, क्योंकि जैसे जैसे उनकी सेल बढ़ती है भाई मेरे हिसाब से कभी-कभी क्वालिटी में इशू आ जाता है। लेकिन यही वजह बनी कि मैंने इसका फुल केस बाय किया है थोड़े दिन पहले। अगर आपके ट्राई करनी है आप ट्राई करो, आपको पीने में काफ़ी अच्छी लगेगी। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो, जल्द मिलेंगे नई वीडियो के साथ। टिल then cheers, पियो और जियो।